नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं अभी आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और सभी को मेरी वॉइस भी क्लियर आ रही होगी। आप सभी बहुत दिनों से कह रहे थे कि एक वीडियो ऐसी बना दो कि ATHLETICS की हो, चाहे आपके क्रिकेट की हो, चाहे बैडमिंटन, चाहे बास्केटबॉल, यानी कि गेम्स एंड स्पोर्ट्स के बहुत क्वेश्चन आते हैं सर, और उस पर कोई वीडियो ले आओ। तो भैया हम वीडियो तो ले आए हैं, चैनल को आपको सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। और ATHLETICS के आज हम बात करेंगे कि ATHLETICS में जितने भी क्वेश्चंस होते हैं आपके, चाहे आपको हिंदुस्तान में कहीं पे कोई भी क्वेश्चन पेपर मिले, सभी में मिला लेना, एक भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं। और चैनल को आपको सब्सक्राइब जरूर कर देना है, ठीक है, और वीडियो को लाइक कर देना अच्छे लगे तो। सबसे पहले मुख्य बात आपकी ATHLETICS जो नाम आया है, तो ATHLETICS नाम कहाँ से आया है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ATHLETICS नाम आया है ग्रीक शब्द एथलोस से, और एथलोस का मतलब क्या है आपका? कॉन्टेस्ट, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। आगे चले तो हम जानते हैं कुछ इंटरनेशनल फेडरेशंस के बारे में। तो ATHLETICS में इंटरनेशनल फेडरेशन देखेंगे, उसके बाद में हम देखेंगे आपके कि नेशनल फेडरेशन क्या होती है। तो IAAF, इसमें कंफ्यूज मत होना, क्यों? क्योंकि इंटरनेशनल एमेचर एथलेटिक फेडरेशन, और इसका अगर देखा जाए तो शुरुआत कब हुई, तो 1912 ही आता है लगभग, आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा 1912, 1912, 1912 देखने को मिलेगा। लेकिन अगर डीप पूछ ले तो 17 जुलाई 1912, स्टॉकहोम, स्वीडन। करंट में इसका हेडक्वार्टर कहाँ है ये भी आपको देखने को मिलेगा। अब हम बताते हैं international association of athletic athletics federation. तो आप इसको देखो तो ये भी आपका IAAF ही है। तो आप ये चीज देखो, एक बार एग्जाम में ये चीज पूछ ली गई थी और दोनों फुल फॉर्म दे रखी थी, तो ये एग्जामिनर को सोचना चाहिए थोड़ा सा कि आप देखो दोनों की फुल फॉर्म, दोनों की फुल फॉर्म क्या है, अलग अलग है और दोनों ही IAAF है, तो दोनों ऑप्शन में मत दो। आपको थोड़ा सा एक और चीज बता दूं, ये रीनेम हुई थी, नेम्ड कब, 2001 में इंटरनेशनल एमेचर एथलेटिक फेडरेशन का नाम बदल के international association of athletic federation कर दिया गया, और 2019 से इसको वर्ल्ड ATHLETICS बोला जाता है। तो तीन क्वेश्चन यहीं से मुख्य तौर पे बनते हैं आपके। आगे चलते हैं, हेडक्वार्टर देखा जाए तो इसका मोनाको में है, हेडक्वार्टर इसका मोनाको में देखने को मिलेगा और प्रेसिडेंट सेबेस्टियन सीओई है, ठीक है। उसी के साथ साथ में जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे वो कौन थे भैया? सिगफ्रेड एडस्ट्रोम। आगे चलते हैं आपका नेशनल फेडरेशन की तरफ। तो ये सभी क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं बताइए। तो एथलेटिक फेडरेशन ऑफ इंडिया 1946 में बना और उसी के साथ साथ में हेडक्वार्टर कहाँ है भैया? न्यू दिल्ली में है। प्रेसिडेंट कौन है? तो एडिली सुमरीवाला। उसी के साथ साथ में फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे? तो प्रोफेसर जी डी सोंधी यानी कि गुरुदत्त सोंधी, जिनका नाम आपने सुना होगा, तो ये वही हैं जिन्होंने एशियन गेम्स की शुरुआत करी थी, जी डी सोंधी। उसी के साथ साथ में थोड़ा सा आगे चलें, अब हम आपको बताते हैं इवेंट्स के बारे में। तो ट्रैक इवेंट्स और फील्ड इवेंट अलग अलग तभी जाके मिलके TRACK AND FIELD बनता है। आपको ये अपने हाथों से नोट डाउन कर लेनी है ताकि आप लोग इसको अच्छे से अपने एग्ज़ाम में एग्जीक्यूट कर सकें। बाकी हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं Route2PhysicaledUcation नाम से, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं Monu Madhukar ऑफिशियल के नाम से। बाकी एक इंस्टाग्राम हैंडल और मैं आपको रिकमेंड करूंगा, सबसे बेस्ट है, वो है Physical Education जिंदाबाद, तो उन पे आप जाके दोनों पे ही ज्वाइन कर सकते हैं। ट्रैक इवेंट की बात करें तो sprint, middle distance races, long distance relay races, hurdle races, steeplechase और रेस वॉक, ये ट्रैक इवेंट है। फील्ड इवेंट की बात करें तो थ्रोइंग इवेंट और जंपिंग इवेंट। तो थ्रोइंग इवेंट में चार इवेंट देखने को मिलते हैं, that is shot put, discus throw, hammer throw और जेवलिन थ्रो। इनमें से अगर हम देखा जाए तो शॉट पुट, डिस्कस थ्रो और हैमर थ्रो तीनों का जो सेक्टर एरिया होता है, सेक्टर एंगल, वो सेम होता है। और आपको कमेंट करके बताना है कितना होता है, क्योंकि मैं आने वाली उसमें बता रहा हूं कितना होता है। और जेवलिन का अलग होता है, ठीक है, तो ये बात ध्यान रखनी है, तीनों का सेम रहता है आपके। उसके बाद में long jump, high jump, triple jump and pole vault, ये आपके जंपिंग इवेंट हो गए। और कुछ कंबाइंड इवेंट होते हैं जैसे कि आपका डेकाथलॉन हो गया और हेप्टाथलॉन हो गया। तो डेकाथलॉन में आपके 10 इवेंट देखने को मिलते हैं और ये मेंस के लिए होता है, और हेप्टाथलॉन में आपको 7 इवेंट देखने को मिलते हैं और ये वीमेंस का होता है। बात क्लियर? चले आगे।
अब हम बात करते हैं ट्रैक इवेंट्स के बारे में। तो इसमें जो आपका रेसेस का डिस्ट्रीब्यूशन है वो किस तरीके से किया गया है, जल्दी जल्दी से मैं आपको बता देता हूं ताकि आपको टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो, कम छोटी छोटी वीडियो में आपको ज़्यादा जानकारी मिल जाए। सबसे पहले शॉर्ट डिस्टेंस रेसेस, जैसे कि आपकी 100 मीटर, 200 मीटर और 400 मीटर ये आती हैं शॉर्ट डिस्टेंस रेसेस में। मिडल डिस्टेंस रेसेस में आपके 800 मीटर, 1500 मीटर और 3000 मीटर रेसेस आती हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रेसेस में 5000 मीटर और 10000 मीटर यानी कि 5 किलोमीटर और 10 किलोमीटर आती हैं। हर्डल रेसेस में आपके 100, 100 मीटर हर्डल, 110 मीटर हर्डल और 4 इंटू चार सौ मीटर हर्डल, ये आपकी फीमेल्स के लिए होती हैं 100 मीटर, और ये आपकी मेल्स के लिए होती हैं। ठीक है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। उसके साथ साथ में रिले, रिले रेसेस, रिले रेसेस की अगर हम बात करें तो 4 इंटू हंड्रेड मीटर और 4 इंटू फोर हंड्रेड मीटर, जिसमें आपके रिले, रिले रेसेस जिसमें चार चार खिलाड़ी आपके भाग लेते हैं। रेस वॉक की अगर हम बात करें तो 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर और 50 किलोमीटर रेस वॉक। मैराथन में 42.195 क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है, या फिर आपका 26 माइल 385 यार्ड, ये भी आप लिख सकते हैं। बात क्लियर है? चलिए, तो ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में सबसे ज्यादा, ये इंपॉर्टेंट, इसको माइल्स में भी याद रखना। उसके बाद में आपके अवार्डीज के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि सीधे सीधे आते हैं। तो अर्जुन अवार्ड के बारे में बात कर लेते हैं कि अर्जुन अवार्ड, वैसे अर्जुन अवार्ड की शुरुआत हुई थी 1961 में, और उसी के साथ साथ में पहले अर्जुन अवार्डी ATHLETICS में कौन थे ये पूछा जाए अगर आपसे, तो आपको पता होना चाहिए गुरु बचन सिंह रंधावा। उसी के साथ साथ में अगर आपसे कोई पूछे कि फर्स्ट द्रोणाचार्य अवार्ड कौन थे, तो द्रोणाचार्य अवार्ड की शुरुआत हुई थी 1985 में, और ये कोचेस को दिया जाता है, ये खिलाड़ियों को दिया जाता है। अर्जुन अवार्ड खिलाड़ियों के लिए है और द्रोणाचार्य अवार्ड आपका कोचेस के लिए। तो ओम नियाम्बार आपको याद रखना है, ओम नियाम्बार। और फर्स्ट ध्यानचंद खेल रत्न की अगर हम बात करें तो ध्यानचंद खेल रत्न, इसे पहले आपका राजीव गांधी खेल रत्न बोला जाता था, और इसकी शुरुआत हुई थी राजीव गांधी खेल रत्न की शुरुआत कब हुई थी भैया आपकी? हाँ भाई, 1991, 1992, वेरी गुड, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। उसी के साथ साथ में अब इसका नाम बदल के ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड बन, बदल दिया गया। ये खिलाड़ियों के लिए सर्वोच्चतम अवार्ड होता है और ये ATHLETICS में सबसे पहले किसे मिला तो आपको पता होना चाहिए, ज्योतिर्मय सिकदार, ठीक है। आगे चलते हैं। अब ओलंपिक में कब इंक्लूड किया गया तो 1896 में, यानी कि पहले ही ओलंपिक में जो आपके एथेंस में हुए थे उसमें। एशियन गेम्स में कब इंक्लूड किया गया तो 1951 में, क्योंकि इस बार आपका वॉलीबॉल को ओलंपिक में, एशियन गेम्स में कब इंक्लूड किया गया, ये क्वेश्चन अभी रिसेंटली पूछा था, तो ये बात आपको पता होना चाहिए ATHLETICS में। कॉमनवेल्थ में कब इंक्लूड किया, 1930 में, यानी कि पहले ही जो आपके हैमिल्टन कनाडा में, ठीक है, पहले। और फर्स्ट वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप कब हुई, 1983 में हेलसिंकी में। अब बात करते हैं आपके ट्रैक के बारे में। ट्रैक क्या होता है और इसे बनाया कैसे जाता है, इसके लिए एक अलग से वीडियो आएगी कि how to mark a track, और बहुत ही इजी एंड स्टैंडर्ड वे में आपको बताया जाएगा कि कहीं भी आप किसी भी तरीके से कंफ्यूज ना हो। तो आइए बात कर लेते हैं आपके ट्रैक के बारे में। तो ट्रैक की बात करें तो ये 200 मीटर और 400 मीटर दो तरीके के ट्रैक देखने को मिलते हैं, जिसमें से पूछा जा सकता है कि स्टैंडर्ड ट्रैक कितने मीटर का होता है। तो स्टैंडर्ड ट्रैक आपके 400 मीटर का होता है। तो अब बात करते हैं एथलीट जो रन करते हैं वो कैसे करते हैं, एंटी क्लॉकवाइज। जैसे कि घड़ी देखोगे तो घड़ी आपकी ऐसे घूमती है, ये आपके 12 बज रहे हैं, ये 6 बज रहे हैं, ठीक है, ये 9 बज रहे हैं, ये 3 बज रहे हैं। तो इस तरीके से घड़ी घूमती है। लेकिन खिलाड़ी कैसे दौड़ते हैं इसमें, ऐसे एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, तो ऐसे दौड़ेंगे खिलाड़ी। बात क्लियर है? तो एंटी क्लॉकवाइज ये याद रखना, क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में। हार्ट हमारा टिल्ट रहता है, इसलिए भी दौड़ते हैं ताकि हार्ट को अच्छे से सप्लाई मिलती रहे। ओवल शेप का आपका क्या रहता है, ट्रैक रहता है। उसी के साथ साथ में नॉर्थ टू साउथ बनता है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। बहुत ही शानदार आपके लिए रिसर्च बेस्ड ये पीपीटी पूरी, और कंप्लीट आपके कोई भी क्वेश्चन छूटेंगे नहीं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को वन लाइनर में इंक्लूड करके लाया गया है, तो आपको चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है भैया, और इंस्टा पे जरूर फॉलो कर लेना। 8 लेन होती हैं, ये भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में, कितनी लेन होती हैं। उसी के साथ साथ में विड्थ की बात करें, चौड़ाई सबसे ज़्यादा अगर कोई पूछा जाता है तो 1.2 टू आपकी चौड़ाई होती है ATHLETICS में। उसी के साथ साथ में विथ ऑफ लेन यानी कि मोटाई कितनी है इसकी, ये जो सफ़ेद पट्टी है इसकी मोटाई कितनी है, तो पाँच सेंटीमीटर। नंबर ऑफ लेन्स आठ, लेन्स के बीच में गैप यानी कि एक लेन, ये जो पांच नंबर है इस लेन से इस लेन के बीच में गैप कितना रहेगा, तो वन पॉइंट टू टू। जो मोटी कलर की ये पट्टी है व्हाइट कलर की, इसका कितना रहेगा, पांच सेंटीमीटर। याद रखना, नोट्स में ऐड कर लेना। अब हम चार सौ मीटर ट्रैक की कंप्लीट इंफॉर्मेशन को जान लेते हैं और पता करते हैं चार सौ मीटर के ट्रैक के बारे में। मुख्यतः सबसे पहले तो लेंथ की बात करते हैं, फील्ड में लेंथ की कितनी रहती है, तो वन सेवन सिक्स यानी कि एक सौ छिहत्तर पॉइंट नाइन वन मीटर। अब इसके बारे में भी बात करेंगे। विथ की बात करें तो विथ रहता है आपकी चौड़ाई जो रहती है वो कितनी रहेगी, नाइन्टी टू पॉइंट फाइव टू। उसी के साथ साथ में आपकी स्ट्रेट कितने का रहता है, ये क्वेश्चन आता है, स्ट्रेट कितना रहता है चार सौ मीटर के स्टैंडर्ड ट्रैक में स्ट्रेट कितना रहता है, तो एट्टी फोर पॉइंट थ्री नाइन, ठीक है, थ्री नाइन जीरो नहीं भी लगाओगे तो चल जाएगा, ऑप्शन में ये देखने को मिलता है, इंपॉर्टेंट है। और टोटल ट्रैक की बात करें तो कितने स्ट्रेट चाहिए, स्ट्रेट मतलब सीधे, अभी बताऊंगा स्ट्रेट कितने चाहिए, क्या चाहिए। स्ट्रेट कितने चाहिए, दो स्ट्रेट चाहिए प्लस दो कर्व, दोनों से मिलके, मतलब कि आपको स्ट्रेट दिखाऊं तो क्या है, जैसे कि ये एक स्ट्रेट, ये दो स्ट्रेट, ये एक कर्व, ये दो कर्व, ये मिलके ही बनाता है आपका चार सौ मीटर का स्टैंडर्ड ट्रैक। इसी तरीके से होता है। तो यही कह रहा है एक स्ट्रेट कितने का है, चौरासी पॉइंट थ्री नाइन का, तो जो ये लंबाई है ये आपकी चौरासी पॉइंट थ्री नाइन एक, यहाँ पे भी चौरासी पॉइंट थ्री नाइन एक, तो इन दोनों को प्लस करके चार सौ में से माइनस कर दोगे तो आपके ये दो कर्व का आएगा कि नहीं आएगा। तो ये अभी मैं बताऊंगा how to mark a track में। बाकी अभी फिलहाल हम एक ऐसी इंट्रोडक्टरी क्लास लाए हैं जिसमें आपका एक भी क्वेश्चन ना छूटे, क्वेश्चन बेस्ड, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड अलग से क्लास आती रहेगी। आपको कैसी वीडियो लगी है इसका कमेंट में जरूर बताना भाई, ठीक है। चार सौ मीटर की अगर हम बात करें तो अब हम देखो, मैंने आपको जो ऊपर बात बताई ध्यान से देखो, मैंने कहा कि चार सौ मीटर का जो आपका ट्रैक बनता है वो इस तरीके से बनता है। ये पूरा चार सौ मीटर का ट्रैक है। अब यहां पर देखो, जो आपका, जो आपका यहां से देखो, यहां से लेके यहां तक है, इसको स्ट्रेट बोल रहे हैं। क्यों भैया, सीधी लाइन कितने, यहां के बाद तो कर्व स्टार्ट हो रहा है ना, इसके बाद कर्व स्टार्ट हो रहा है, इसके बाद देखो कर्व स्टार्ट हो रहा है, तो यहां से लेके यहां तक क्या है, एक स्ट्रेट है, इसी को स्ट्रेट बोल रहे हैं। और यहां से लेके यहां तक क्या है भैया, स्ट्रेट है। तो दो स्ट्रेट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, हो रहे हैं सर। उसके बाद में आप यहां पर गौर से देखो तो आपको ये देखने को मिलेंगे, एक यहां से कर्व स्टार्ट हो रहा है, ये कर्व है, एक कर्व ये हो गया और एक कर्व ये हो गया।
दूसरा कर्व यह हो गया। तो यही बात यहां पर कह रहे थे आपके कि एक स्ट्रेट जिसकी लंबाई आपको पता है कितनी, चौरासी पॉइंट थ्री नाइन मीटर, ठीक है, यह हो गया। उसके बाद में दूसरा, दूसरा स्ट्रेट वो भी सेम चौरासी पॉइंट थ्री नाइन का हो गया, ये दो हो गए। अब इन दोनों को प्लस कर दें, अगर हम इन दोनों को प्लस कर दें और साथ में दो कर्व जोड़ दें, जैसे कि हमने यहाँ पे दो कर्व जोड़ देते हैं, एक कर्व ये जोड़ दिया मान लो और एक कर्व ये जोड़ दिया, ठीक है, ये कर्व जोड़ दिए दोनों, तो क्या आपके पास में पूरा का पूरा स्टैंडर्ड ट्रैक तैयार हुआ कि नहीं हुआ? हो गया ना। तो यही बात कह रहा है। लेकिन अब हमें क्या पता है, हमें क्या पता है भैया, ये पता है, तो इन दोनों का ऐड करेंगे तो हमारे पास आएगा कितना, हाँ भाई कितना आएगा भैया, one six eight point seven eight. ये क्या हुआ है, चौरासी को मल्टीप्लाई करेंगे दो से तो ये आएगा, प्लस में दो कर्व, और हमें दो कर्व का भी पता है कि दो कर्व का कितना होगा। निकालने के लिए भी सिंपल निकाल सकते हो। इन दोनों को जब आपने ये करा है, इन दोनों को निकाल के इन दोनों को प्लस करके, ये स्ट्रेट और ये स्ट्रेट, ये दोनों प्लस कर देंगे आप, तो इसको प्लस चौरासी पॉइंट थ्री नाइन, ठीक है, ये दोनों प्लस करने के बाद हमें हमारे पास में ये दो लाइनें आ गई, ये दो लाइन आ गई सर, ठीक है, बिल्कुल आ गई सर, इनमें कोई दिक्कत नहीं है। अब ये दोनों और निकालनी है, ये दोनों और निकालनी है लाल कलर की। अब आप ये बताओ ये पूरा ट्रैक कितने का था, चार सौ मीटर का, ठीक है। ये दो लाइनें आपको पता है, तो ये दो लाइनें कितनी की हैं भैया, ये दो लाइनें कितने की हैं, एक सौ अड़सठ पॉइंट सेवन एट की हैं। चार सौ मीटर का ये पूरा ट्रैक था जिसमें से ये दो लाइनें आपको पता है। अगर ये एक सौ अड़सठ इसमें से घटा देंगे तो आपको पता लग जाएगा कि नहीं लग जाएगा। हाँ भाई आप खुद घटा के देख लो, तो ये दो सौ इकतीस पॉइंट दो दो आएगा कि नहीं आएगा। अब ये दो कर्व आ गए आपके पास में, हाँ भाई दो कर्व आ गए। अब इन दो कर्व को अगर आपको हाफ करना है तो ये दो सौ इकतीस को आधा कर देंगे तो ये एक सौ पंद्रह पॉइंट इकसठ या सिक्स वन मीटर आ जाएगा। तो आपके पास में सब आ गया। सर समझ में नहीं आया, एक बार और बता दो, पहली बार देख रहे हैं सर हम। चलो कोई नहीं, पहली बार देख रहे हो, हम पहली बार वालों को और अच्छे से समझा देते हैं। एक एक लाइन ध्यान से देखो, अपनी कॉपी में बनाओ, खुद बन जाएगा। हाँ भाई देखो पूरा ट्रैक रहा 400 मीटर का, आपको पता है एक स्ट्रेट कितना है, चौरासी पॉइंट थ्री नाइन, दूसरा स्ट्रेट कितना है चौरासी पॉइंट थ्री नाइन, ठीक है, ये दोनों को पता है, तो दोनों को हम प्लस कर देंगे, दोनों को प्लस करके ये जो ब्लू कलर वाला है इसको माइनस कर देंगे, यानी कि 400 मीटर है पूरा टोटल, तो 400 मीटर में से ये दोनों को प्लस जो करा था यानी कि कितना आया था एक सौ अड़सठ, ठीक है, एक सौ अड़सठ पॉइंट सेवन एट। तो हमारे पास में क्या आ गया, दो कर्व आ गए, वो कितने आ गए, ये आ गए। अब इन दो कर्व को भी आधा कर देंगे तो सीधा सीधा ये आ जाएगा। तो सब कुछ समझ में आया कि नहीं आया बताओ। How to mark a track में हम पूरी इन मेजरमेंट्स को बनाना किस तरीके से बनाते हैं वो सब सीखेंगे, लेकिन अभी एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये सारी चीज़ें समझ में आई कि नहीं, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा ट्रैक है जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ये ट्रैक की पूरी डेफिनेशंस किस तरीके से कहाँ क्या सारी चीज़ें हम देखेंगे आपका how to mark a track में। तो वो उसके लिए भैया वीडियो को ज़रूर आपको लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक की कितनी थी, यहाँ से यहाँ तक की चौरासी पॉइंट थ्री नाइन। लेकिन एक चीज़ और बताऊं, अगर यहाँ स्ट्रेट से एक स्ट्रेट से एक स्ट्रेट से लाइन खींचेंगे तो यहाँ से जो आपका फर्स्ट लेन की रहेगी बीच में वो कितनी रहेगी, छत्तीस पॉइंट पाँच, छत्तीस पॉइंट फाइव जीरो। अगर पूछे तो कभी बता देना। अब बात आती है आपके स्टैगर की। तो सबसे पहली चीज है स्टैगर क्यों दिया जाता है, स्टैगर क्यों दिया जाता है। मैं आपसे कहूं कि ए पर्सन है वो आपका यहां दौड़ेगा, ठीक है, और एक बी पर्सन है वो यहां दौड़ेगा। अब आपको ये बताओ ए पर्सन ज्यादा जल्दी चक्कर लगा लेगा या बी पर्सन ज्यादा जल्दी चक्कर लगा लेगा? हाँ भाई, अगर मैं कहूं दोनों में एक चक्कर लगाने पे आपको गोल्ड कॉइन मिलेगा तो गोल्ड कॉइन कौन जीत जाएगा सबसे पहले? ए वाला जीत जाएगा आराम से, क्योंकि छोटा चक्कर लगाना पड़ रहा है। वो छोटा चक्कर एक को ना लगाना पड़े, एक को बड़ा चक्कर ना लगाना पड़े, दोनों के बीच में अंतर ना आए, किसी खिलाड़ी को फायदा ना मिले, किसी खिलाड़ी का नुकसान ना हो, इसलिए स्टैगर होता है। क्लियर?
अब देखो, stagger allow athletes to cover the same distance, वही बात जो मैंने आपको बताई कि स्टैगर एथलीट को एक ही दूरी तय करने के लिए अनुमति देता है कि एक खिलाड़ी जो दौड़ रहा है वो अपनी लेन में दौड़ के भी पूरा का पूरा उसमें फायदा मिले, दूर दौड़ के भी उसको फायदा मिले, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो फॉर्मूला क्या होता है, यही क्वेश्चन एग्जाम में आता है। 400 मीटर में क्या है, डब्ल्यू यानी कि विथ, ठीक है, डब्ल्यू यानी कि विथ, चौड़ाई कितनी है, तो W bracket N minus one, W bracket N minus one, उसी के साथ साथ में ब्रैकेट बंद, फिर आपका minus zero point zero point one zero divided by two pi. याद रखना क्वेश्चन स्टैंडर्ड का है, सबसे ज्यादा बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन। एक भी क्वेश्चन मैं कह रहा हूं ना नहीं छूटेगा आपका एग्जाम में। तो विथ ऑफ लेन आपका डब्ल्यू था और एन मतलब कि नंबर ऑफ लेन्स, कौन सी नंबर की लेन है वो यहाँ पे आ जाएगी। जैसे कि मुझे तीसरे का स्टैगर निकालना है तो यहाँ पे तीसरा आ जाएगा, मुझे चौथे का निकालना है चौथा आ जाएगा, ठीक है। तो फुल स्टैगर लगता है आपके 400 मीटर में, और 200 मीटर में क्या लगता है भैया, हाफ स्टैगर, इसका हाफ हो जाएगा डायरेक्टली। चलिए, तो आपको एग्जाम में क्या पता होना चाहिए वो सुन लीजिए। जो फुल स्टेगर लगता है आपका वो पता होना चाहिए। जैसे कि आपका number of lane, first lane में तो कोई लगेगा ही नहीं, 400 मीटर का है भैया सीधा सीधा, उसमें तो कोई आपका फॉर्मूला कुछ नहीं लगेगा। सेकंड में आपका जब फॉर्मूला लगेगा तो सेकंड में आपको देखने को मिलेगा ये, ठीक है। ज्यादा जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है तीसरी लेन का पूछा जाता है, तीसरी लेन का यानी कि 14.704, और पांचवी लेन का भी पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो ये सारी लेन्स आपको पता होनी चाहिए। इस बार UGC NET में भी पूछ लिया था, तो ये सारी आपको पता होनी चाहिए कि पहली लेन में 0, सेकंड लेन में 7, और अगली में आपको मल्टीप्लाई करते जाना है, इसमें ऐड करते जाना है, डबल कर दो, इसका डबल करो तो ये आ जाएगा, इसका डबल करो तो ये आ जाएगा। इस तरीके से आपको ऐड करते, मतलब 7 ऐड करना है, डबल इन द सेंस कि इसमें 7 जोड़ के फिर इसमें 7 जोड़ दो, फिर 7.38 जोड़ दो, फिर इसमें 7.38 जोड़ दो, इसमें 7.38 जोड़ दो, इसमें 7.38 जोड़ दो, जोड़ते जोड़ते ये आपको देखने को मिल जाएगा, 8th लेन का भी आ जाएगा। कोशिश करना ये सारे आपको आंखों से एक बार एग्जाम से पहले अपने जो नोट्स बनाए हैं उसमें से एक बार गुजार लो, ठीक है। ज़्यादातर मुख्य है, बाकी तो किसी का भी इसका पूरा कंप्लीट स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है ये।
बाकी और क्या होता है डायगोनल वगैरह ये सब चीज़ें बता दूंगा। अब स्प्रिंट स्टार्ट टेक्निक क्या होती है उसमें बात कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़ है on your mark set and फिर विसल और क्लैपर और गो, ठीक है। या देखो पहला कहता है on your mark. On your mark में अपनी अपनी जगह पे आ जाओ, तो rear knee should be level with the front foot. उसके बाद में आपका form a V behind the line with your hand, यानी कि इस तरीके से वी बनाना पड़ता है आपको, इस तरीके से बैठते हैं जब हाथ ऐसे जमीन पे आपको होने चाहिए। उसके बाद में आपका arm shoulder width apart slightly ahead the hands, तो आपको इस तरीके से जैसे पोजीशन बना रखी है इसी तरीके से आपको स्ट्रेट होके बैंड नीज। जब आपको सेट बोलेंगे तो ये क्वेश्चन आता है कि जब सेट कमांड आती है तो खिलाड़ी किस पोजीशन में होता है, तो याद रखना अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में रहता है, यही आंसर है इसका, पूछा जाता है। तो रेज, इसमें हिप रेज कर देते हैं, आर्म सेम पोजीशन में रहेंगे वी शेप में, और लेग लिफ्ट हो जाएंगे, बॉडी वेट हाथों पे आ जाएगा और पैरों पे इक्वली आ जाएगा, अनबैलेंस स्टेबल थोड़ा सा बने रहेगा। गो में आपका ड्राइव नी और आप डायरेक्ट दौड़ना स्टार्ट कर देंगे फॉरवर्ड लीन होके। तो ये आपका स्प्रिंट की कमांड होती है कि on your mark athletes, on your mark पहली। नेक्स्ट इज सेट, फिर गो। क्लियर? चलो, तो ये आपको मैंने बताई अभी पीछे। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ स्टार्ट क्या होते हैं। ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में सबसे ज्यादा, टाइप्स ऑफ स्टार्ट। तो इसमें बात करते हैं सबसे पहले स्टैंडिंग स्टार्ट होता है जो कि मिडल और लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग के लिए होता है, और एक आपका क्राउच स्टार्ट होता है जो कि स्प्रिंटिंग इवेंट के लिए होता है। क्वेश्चन यहीं से बनेगा सबसे ज्यादा। बात करते हैं आपके क्राउच स्टार्ट की, तो इसमें एक बंच स्टार्ट होता है, इसी को बंच स्टार्ट को ही बुलेट स्टार्ट बोला जाता है। उसके अलावा इसमें एक मीडियम स्टार्ट होता है और तीसरा जो आपका होता है दैट इज एलोंगेटेड स्टार्ट। और ये चारों के चारों ही आपको ऑप्शंस में देखने को मिलते हैं। मुख्य तौर पे तीन डाल देंगे और बोल देंगे आपसे कि which of the following is not a part of crouch start. ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्जाम में। और उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आ रही होगी, तो लाइक करके एक बार कमेंट करके मनोबल बढ़ा सकते हैं हमारा, ताकि हम भी खुश रहें।
अब ये स्टैंडिंग स्टार्ट है डायरेक्टली। क्राउच स्टार्ट के तीन टाइप, बंच स्टार्ट इसी को बुलेट स्टार्ट बोलते हैं, फिर मीडियम स्टार्ट और एलोंगेटेड स्टार्ट, ये याद रखना। बात करते हैं अब हर्डल रेसेस की। अब हर्डल रेसेस की बात करते हैं, हर्डल रेसेस। तो हर्डल रेसेस की अगर हम बात करें तो मेंस हर्डल इवेंट 110 मीटर का होता है और 400 मीटर का होता है, ठीक है। 100 मीटर का आपका विमेंस के लिए होता है, विमेंस के लिए 100 मीटर और 400 मीटर हर्डल रहता है। और उसी के साथ साथ में नंबर ऑफ हर्डल की अगर हम बात करें तो मेन और वुमेन दोनों में कितनी होती है, 10 होती है। सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन यही पूछा गया एग्जाम में कि number of hurdle in 400 metre या आपके 100 मीटर, 110 मीटर, ये सबसे ज़्यादा बार पूछा जाता है। ये आपके हर्डल्स, ठीक है, इनको क्रॉस कर, बाधा रेस बोलते हैं ना, बाधा क्रॉस करनी होती है। तो विथ की बात करें तो विथ रहती है 1.8 मीटर से लेके 1.20 मीटर तक। तो विथ तो इतनी रहेगी भैया, क्योंकि एक लेन, लेन के बराबर ही रहती है ना, ठीक है। तो लेन से छोटी 1.22 तो लेन की ही है, तो लेन से तो छोटी रखनी पड़ेगी, यानी कि 1.20 से। लेंथ की बात करें हर्डल की तो 70 सेंटीमीटर, ठीक है, length of base, length base. और अगर हम बात करें आपका वेट ऑफ ए हर्डल की तो not less than 10 KG. सबसे मुख्य क्वेश्चन एग्जाम में आता है, केवीएस में इस बार यही पूछ लिया गया था, ठीक है। अब ये आपके मेनली हर्डल की, इसको थोड़ा सा साइड हट जाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। 400 मीटर की अगर हम बात करें तो 400 मीटर में बता देता हूँ कि 400 मीटर के जो ट्रैक है उसमें शुरू के 45 मिनट के 45 मीटर के बाद में एक हर्डल लगता है, फिर हर 35-35 मीटर पे आपके सारे हर्डल लगते हैं। 10वां हर्डल जो लगेगा वो 40 मीटर से पहले लगेगा फिनिशिंग लाइन से, ठीक है। ये बात आपको पता होनी चाहिए। और हाइट अगर देखें, सबसे ज़्यादा ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, मेंस की हाइट अगर देखें 400 मीटर में तो 91 यानी कि 91.4 मीटर और विमेंस की 76.2 सेंटीमीटर आपको देखने को मिलती है। सेंटीमीटर है दोनों, ठीक है। मैंने मीटर अगर बोल दिया हो तो फ्लो फ्लो में भैया क्लास काफ़ी समय से चल रही है तो हो जाता है फ्लो फ्लो में इतना तो। उसके साथ साथ में वर्ल्ड रिकॉर्ड अगर मेंस की बात करें तो 46.78 सेकंड्स का है और वुमेन्स की बात करें तो 52.20 सेकंड्स का है, ठीक है। मिनट और सेकंड है, मिनट के बाद सेकंड। चलिए अब आगे चलते हैं थोड़ा सा। तो यहां पर आपको देखने को मिल रहा है हर्डल।
ठीक है, जो मेंस रहेगा उसका 110 मीटर की अगर हम बात करें, यानी कि छोटा डिस्टेंस है, तो छोटे डिस्टेंस में आपके हाइट ज़्यादा रहती है, कितनी, 1.067 मीटर। और जो विमेंस का जो रहता है 100 मीटर, तो उसमें 0.838 मीटर। बात याद रखनी है आपको, पता होनी चाहिए। उसी के साथ साथ में आपके 400 मीटर वुमेन्स की अगर हम बात करें तो 0.762 मीटर, याद रखना 0 पॉइंट, ठीक है। और मेंस की बात करें तो 0.916 मीटर, ये 400 मीटर मेंस के आपके हर्डल की मैंने बात बताई। तो इनको नोट डाउन जरूर कर लो अपनी कॉपी में। सबसे ज़्यादा भैया बहुत समय लगता है ऐसी आपकी प्रेजेंटेशन तैयार करने में और ऐसी रिसर्च बेस्ड पीपीटी तैयार करने में। तो भैया लाइक भी कर देना वीडियो को, और आपके लिए स्पेशली ये सारी की सारी, अभी आप ये देखोगे कि एग्ज़ाम आएंगे तो गेम्स एंड स्पोर्ट्स के लिए लोग बाग भागेंगे, गेम्स एंड स्पोर्ट्स कहीं मिलेगी नहीं, ऐसी तो बिल्कुल नहीं मिलेगी, देख लेना तुम, ठीक है। तो 100 मीटर वीमेंस के हर्डल की बात करें तो यहाँ से स्टार्ट हुआ मेन और यहाँ पे ख़त्म हो गया, ठीक है। ऐसे ही आपका क्या रहता है, मेंस का रहता है, एक ही लाइन में 110 मीटर थोड़ा सा परली तरफ लगा देंगे, थोड़ा सा पहले लगा लेंगे। लेकिन बात आती 400 मीटर में, 400 मीटर की जो आपकी स्टार्टिंग रहेगी वो कहाँ से रहती है, आपकी यहाँ से स्टार्ट रहेगा और एंड यहाँ पे ख़त्म होगा, याद रखना, ठीक है। यहाँ से, यहाँ से पूरा यहाँ पे ख़त्म। क्लियर भाई? ये चीज़ आपने ट्रैक भी देखा होगा, ये पूरा का पूरा एंटी क्लॉकवाइज दौड़ रहा है। अब ये आपको देखने को मिलेगी हाइट, इनमें से सबसे मुख्य तौर पे बता देता हूं। पहले तो मैं साइड हट जाता हूं ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और अपने कॉपी में ऐड कर लेना। अभी नहीं लेना है स्क्रीनशॉट जिनको, तो अब मैं बता देता हूं, अब ले लेना। जो स्टार मार्क कर रहा हूं समझ लेना, वो एग्जाम में आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। जैसे कि एक चीज़ ये हो गई, जैसे कि आपकी ये हो गई, नहीं ये नहीं है, एक चीज़ ये हो गई, ये दोनों की दोनों आपकी सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछी जाती हैं और पूछी भी जाएंगी, ठीक है। बाकी ये भी चीज़ याद रखना, नंबर ऑफ हर्डल्स इज 10। बाकी स्क्रीनशॉट ले लो, इन दोनों का ही ध्यान रखना, ज़्यादा इतना भी गहराई में मत घुसो कि कुछ पता ही ना चले। उसके बाद में हम बात करते हैं आपकी स्टेपल चेज रन की। चलिए तो स्टेपल चेज रन को भी जान लेते हैं क्या है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तीन हज़ार मीटर की स्टेपल चेज होती है, मेनली चौबीस हर्डल्स बैरियर्स देखने को मिल जाते हैं नॉर्मल, और सात वाटर जंप देखने को मिलते हैं, ठीक है। और दो हज़ार मीटर की बात करें तो आपके अट्ठारह हर्डल जिनमें आपके देखने को मिलेंगे पांच वाटर जंप अलग से। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि इसमें वाटर जंप, ये सात वाटर जंप्स की संख्या होती है, सबसे ज़्यादा बार पूछा जाता है एग्जाम में। हर्डल्स की संख्या कम है इसमें, माई मिस्टेक, चौबीस नहीं होती हर्डल्स की संख्या, चौबीस नहीं होती। मैंने तो आज तक चौबीस वैसे पढ़ा है नहीं है। एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ भाई चौबीस नहीं है, I thought twenty eight, अट्ठाईस हो गया ना। हाँ भाई क्लियर है, ठीक है। चलो भाई ये रिकॉर्डिंग है, कोई वो ज़्यादा दिक्कत गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, किसी भी तरीके से कोई भी समस्या नहीं आनी चाहिए, तो पूरी पूरी आपको। हाँ चलिए, तो लॉन्ग जंप में बात करते हैं आपकी आगे। लॉन्ग जंप में क्या होता है, लॉन्ग जंप में आपको ये रनवे देखने को मिल रहा है। यहीं पे अगर देखा जाए तो रनवे की आपसे पूछ ली जाती है लेंथ कितनी है, लेंथ चालीस से पैंतालीस, मैक्सिमम पैंतालीस ये पूछा जाता है एग्जाम में। और विथ कितनी है भैया वन पॉइंट टू टू, वहीं दौड़ेगा। उसके बाद में आपसे मार्क्ड बाय वाइट लाइन, इसमें आपका पचास एम एम विथ यानी कि आपका पाँच सेंटीमीटर। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या क्या रहता है। तो ये रनवे हो गया वन पॉइंट टू टू मीटर, यहाँ टेक ऑफ बोर्ड रहता है, यहीं पे प्लास्टिक इंडिकेटर बोर्ड रहता है, और यहाँ से जंप करके आपका लैंडिंग पिट आता है। तो इसकी भी फोटो ले सकते हैं आप। हाँ भाई, ठीक है, इसकी भी फोटो ले सकते हैं, मैंने जो आपको पीछे बताया नहीं क्या, ठीक है। तो ये मिस प्रिंट हो जाते हैं यार कभी कभी, लेकिन दोबारा भाई नोट कर लेते हैं, ठीक है। 28 याद रखना, 28 फिक्स्ड बैरियर रहते हैं और 7 वाटर जंप रहती हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। चलो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, अभी आया भी था रिसेंटली। तो ये रनवे हो गया, ये आपने स्क्रीनशॉट ले लिया। अब आगे चलते हैं भैया, टेक ऑफ बोर्ड के बारे में बात कर लेते हैं। ये टेक ऑफ बोर्ड है जहां से जंप लेंगे आप, यहां से जंप लेंगे आप। तो लेंथ की बात करें तो 1.22 मीटर और विड्थ की बात करें, चौड़ाई की बात करें इसकी, तो 20 सेंटीमीटर देखने को मिलेगी। उसके बाद में आपकी डेप्थ, गहराई की बात करें 10 centimetre, 1 metre behind from the pit, pit से 1 मीटर बिहाइंड, जहां पर जंपिंग पिट है उससे 1 मीटर पहले। और कलर जो रहेगा वाइट रहेगा, रेक्टेंगुलर शेप रहेगी इसकी। इसमें अगर देखे जाए तो इसमें ये लकड़ी का बना होता है ताकि यहाँ पर ग्रिप बन जाए और फिसले ना किसी भी तरीके से जो खिलाड़ी है उसका स्पाइक, ठीक है। अब बात करते हैं प्लास्टिन इंडिकेटर बोर्ड। ये क्वेश्चन आया था एग्जाम में, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया था ये। तो इसमें आपको ये भी पता होना चाहिए 1.22 इसकी क्या रहेगी भैया, 1.22 इसकी लेंथ रहेगी, विड्थ इसकी 10 सेंटीमीटर रहेगी, हाइट इसकी 7 सेंटीमीटर रहेगी, ठीक है, 7 सेंटीमीटर रहेगी, ये बात ध्यान रखनी है बस आपको। अब बात करते हैं आपके लैंडिंग एरिया की। लैंडिंग एरिया की बात करते हैं कि लैंडिंग एरिया जिस पे आप जंप करने वाले हैं वो एरिया, तो उसमें आपका जो लेंथ रहेगी वो 9 मीटर रहेगी, 9 मीटर लेंथ रहेगी। और विड्थ की बात करें तो 2.75 से 3 मीटर तक इसकी चौड़ाई रह सकती है और डीप जो गहरी रहेगी वो कितनी रह सकती है, 50 सेंटीमीटर। उसके बाद में should be filled the soft dump या सैंड या मिट्टी भरी होनी चाहिए ताकि खिलाड़ी को चोट ना लग सके, ऐसा रहना चाहिए।
फेजेस ऑफ लॉन्ग जंप की बात करें तो अप्रोच रन, फिर टेक ऑफ, फिर फ्लाइट और लैंडिंग। ये आपका क्या रहेगा, फेजेस ऑफ लॉन्ग जंप। यहीं पे हाई जंप में आपका take off, flight, take off हो गया, फ्लाइट कट जाएगा, फ्लाइट की जगह क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा भैया बार क्लियरेंस, ठीक है, क्रॉस बार, क्रॉस बार, ठीक है, क्रॉस बार क्लियरेंस और फिर आपका लैंडिंग, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, लॉन्ग जंप में और हाई जंप में थोड़ा सा हल्का सा अंतर देखने को मिलेगा। फिर फेजेस ऑफ आपका लॉन्ग जंप आपको देखने को मिल रहा है, जिसमें क्या है भैया, approach run, take off, flight और लैंडिंग। स्टाइल्स की बात करते हैं कि स्टाइल्स क्या क्या होते हैं आपके लॉन्ग जंप में, कौन कौन से स्टाइल देखने को मिलते हैं। तो स्टाइल देखने को मिलेंगे दैट इज आपका सेल हो गया, सेल स्टाइल हो गया, हैंगिंग हो गया और हिच किक हो गया। तो ये आपको तीन स्टाइल देखने को मिलते हैं। ये सेल टेक्निक है, उसके बाद में ये आपका हैंगिंग टेक्निक है और ये आपका हिच किक टेक्निक है। पूछा जाता है कि तीनों टेक्निक किस में यूज होती हैं, तो सेल, हैंग और हिच किक ये आपका लॉन्ग जंप में होती है। सेल, हैंग और हिच किक लॉन्ग जंप में होती है, याद रखना। उसके बाद में ट्रिपल जंप की बात करते हैं, तो ट्रिपल जंप मेनली आपका रनवे की बात कर लेते हैं कि कितना रहता है, तो सेम आपका लॉन्ग जंप का जितना 40 से 45। उसके बाद में विड्थ की बात करें तो 1.22 मीटर, उसी के साथ साथ में आपका marked by the white line और 50 एम एम इसके विड्थ रहने वाली है, जो वाइट कलर की पट्टी रहेगी उसकी। टेक ऑफ बोर्ड उसकी जो लेंथ रहेगी 1.22 और विड्थ रहेगी 20 सेंटीमीटर, डेप्थ रहेगी 10। और ये 13 मीटर पहले ही आपका जो लैंडिंग एरिया है वहां से और 11 मीटर पहले विमेंस के। तो ये दो क्वेश्चन लिख लो भैया, दो क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं कि विमेंस में कितने मीटर पहले आपका टेक ऑफ बोर्ड लगा रहता है ट्रिपल जंप में, दैट इज 11, एंड मेंस में आपका दैट इज 13, तो पूछा जा सकता है। कलर वाइट रेक्टेंगुलर शेप, ठीक है, ये भी सेम आपका उसकी तरह ही बना होता है ताकि फिसले ना, टेक ऑफ बोर्ड की तरह। प्लास्टिन इंडिकेटर बोर्ड मैंने आपको बता दिया। लैंडिंग एरिया ये भी सेम है पूरा का पूरा 9, ठीक है, उसी में करवाते हैं भाई, लगभग सेम ही है आपका। फेजेस ऑफ ट्रिपल जंप की बात करते हैं भैया, तो इसमें आपको फेजेस देखने को मिलेंगे approach run, hop step jump और landing. Approach run, hop step jump, hop step jump, यानी कि H S J, hop step jump, hop step jump, याद रखना यही एग्जाम में कंफ्यूज करेगा, तो यहाँ से घुमा के पूछ सकते हैं, आपसे सीक्वेंस में लगवा सकते हैं। तो आपने अप्रोच रन लिया, यहाँ से आपने होप, फिर उसी पैर से आपने स्टेप, एंड फिर यहाँ से जंप, उस पैर से सेम। देखो यहाँ आए, अप्रोच रन स्टार्ट करी, ठीक है, दूसरा पैर रखा, फिर ठीक है, फिर जंप। आप स्टाइल्स इन ट्रिपल जंप की बात कर लेते हैं, कौन कौन से हैं भैया? फ्लैट एक तो, दूसरा आपका स्टीप, तो फ्लैट एंड स्टीप, और तीसरा आपका मिक्स्ड, ये भी देखने को मिलेगा आपको। फ्लैट टेक्निक है तो इसमें आपका ऑल्सो कॉल्ड पॉलिश टेक्निक, याद रखना। फ्लैट टेक्निक किस में काम आती है, तो ये आपका पॉलिश टेक्निक भी बोला जाता है, ये बात ध्यान रखना इसमें। और इसमें आपका होप जो रहेगा वो 35%, स्टेप 30% और 35% आपका क्या रहेगा, जंप रहेगा। तो H H S J, hop step jump, अगर हम देखें यहाँ पे तो ये कितना रहेगा, इतना इतना परसेंटेज में। स्टीप टेक्निक की बात करें तो also known as Russian technique, इसमें 38.5% आपका होप रहेगा, 30% आपका स्टेप रहेगा और जंप रहेगा 31.5। तो ये क्वेश्चन आने वाले टाइम में आपको Physical Education में एक दौर आएगा। आज ये बात लिख लो तुम हमारी कि आपसे पूछा जाएगा कि ये बताओ कि स्टीप टेक्निक में होप की परसेंटेज कितनी रहती है। हम आपको बोल रहे हैं आज आने वाला टाइम आएगा। मिक्स्ड टेक्निक की अगर हम बात करें तो इसमें आपका होप जो रहेगा वो आपका 37 और स्टेप आपका 33 और जंप आपका 33% रहेगा। उसी के साथ साथ में अब हम बात करते हैं हाई जंप की। तो सबसे पहले तो हाई जंप को जान लेते हैं कि हाई जंप में आपका रनवे जो रहेगा वो थोड़ा सा कर्व ले लेगा यहाँ से, और हाई जंप में जो आपका लेंथ रहेगी वो सेमी सर्कल रहती है कितनी, 15 से लेके 20 सेंटीमीटर तक। उसी के साथ साथ में आपके यहाँ पर देखने को मिलेगा कि विड्थ कितनी रहेगी, तो 16 मीटर है, हाँ ठीक है, रनवे सेमी सर्कल, फिर आपका क्रॉस बार। तो आज हम यहीं तक करते हैं भैया, नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे हाई जंप को, और हाई जंप में नेक्स्ट क्लास में देखेंगे आपके हाई जंप के पूरे अच्छे तरीके से टेक्निक क्या है, क्या चीज़ें हैं, और आने वाली क्लासेस में आपको ATHLETICS की वो सारी चीज़ें मिलने वाली हैं जो आपने आज तक शायद देखी ना हो। तो आने वाले क्लास में हम हैमर थ्रो, जेवलिन थ्रो, इन सभी के बारे में जानेंगे भैया। तो आपको बस कुछ नहीं करना है, जस्ट सब्सक्राइब आवर चैनल, और साथ ही साथ में हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Until we meet, stay fit and stay healthy. जय हिंद, जय भारत, Physical Education जिंदाबाद। और उसी के साथ साथ में हमारे साथ मिलने के लिए या जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कर सकते हैं Monu Madhukar ऑफिशियल पे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।